नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवा में दोस्तों मैं करूना एक बहुत ही इंपोर्टन न्यूस लेकर के आप लोगों के लिए आई हूँ उन सभी विध्यारती के लिए जो अभी 12th क्लास में बोर्ड की परिक्षा देने वाले हैं और लेना चाहते हैं दिल्ली उनिवर्सिटी में एड्मिशन तो बेटा दिल्ली उनिवर्सिटी ने अपनी एड्मिशन पॉलिसी को जारी कर दिया है क्या है दिल्ली उनिवर्सिटी के एड्मिशन पॉलिसी जानेंगे इस वीडियो में इसके अलावा बेटा कुछ विध्यार्ती ऐसे हैं जो SOL में admission लेना चाहते हैं या फिर National College at Women's Education Board में admission लेना चाहते हैं तो उनके लिए क्या रहेगा इस बार admission का process 2022-23 में वो भी जानेंगे तीसरा बेटा कुछ विध्यार्ती जो regular courses में admission लेना चाहते हैं undergraduate regular courses में करना चाहते हैं तो बेटा उनके लिए CUET परिक्षा के विशे क्या होंगे जानेंगे ये सभी इसी वीडियो में लेकिन इससे पहले अगर आप सिक्षाप्रवा पर पहली बार आए हैं और आपने चैनल क को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें जिससे की इस तरह की जानगारी आपको मिलती रहें तो दोस्तों शुरू करते हैं हमारी आज की विडियो तो दोस्तों दिल्ली उनिवर्सिटी ने अपनी admission policy को release कर दिया है मैं आपको बता चुकी ह दिल्ली उनिवर्सिटी के वाइस चांसलर योगेश सिंग जी ने कहा है कि डियो की admission policy में इस बार जो admission होगा उसके अंदर C.U.E.T. के अंको को ही आधार माना जाएगा डियो के साल सार देश की 45 central universities में जो admission process है वो C.U.E.T. के माध्यम से ही होगा आप लोगों को बेटा पता है कि पहले जो admission होता था उसमें 12th class के अंकों के अधार पर आप लोगों का admission होता था और cut off marks there होते थे उसके according बच्चों को admission मिलता था लेकिन इस बार आपको C.U.E.T. देना होगा अगर आप दिल्ली उनिवर्सिटी में admission लेना चाहते हैं इसके अलावा बेटा आप लोगों के दिमाग में दूसरी बात ये होगी कि भई हमने regular नहीं पढ़ना है जीक है हमको सिर्फ S.O.L.C. यानि कि School of Open Learning से पढ़ना है या फिर Saturday Sunday classes लगती है National College at Women Education Board से हमको अपनी education लेनी है आगे की यानि कि undergraduate course की तो क्या इसमें आपको C.O.E.T. देना होगा तो बेटा सिर्फ यही दो course ऐसे हैं जिसमें आपको नहीं देना होगा C.O.E.T. कौन-कौन सा School of Open Learning अगर आप School of Open Learning से अपना undergraduate करना चाहते हैं तो आपको C.O.E.T. देने की जरुरत नहीं हैं इसके अलावा बेटा अगर आप National College Aid Women's Education Board में admission लेना चाहते हैं तो उसके अंदर भी आपको C.O.E.T. टेस्ट नहीं देना होगा आपका admission कैसे होगा कब admission form निकलेगा इसके बारे में जानने के लिए जुड़े रहें सिक्षा प्रवा के साथ जैसे ही आपके admission form इसके अलावा बेटा अब है कि आपके विशे आपका subject क्या होगा जिस subject में आपको test देना है C.O.E.T. का तो इस बारे में dean admission हनीत गांधी जी ने कहा है छात्रों ने जिन विशेओं से बार्वी की होगी जिन subject से आप लोगों ने बार्वी की है उन्हीं विशे में आप क्यारिट भी आपकी उन्हीं विशेओं के आधार पर आखी जाएगी यानि कि उन्हीं विशेओं के आधार पर आपका एक्जाम होगा और उनसी के आधार पर आपकी मेरिट में selection होगा C.O.E.T. के तीन section होगी पहला जो section है दो भागों में बटा होगा जिसके अंदर 13 आए होगी दूसरे section में ठीक है बटा तो इसके बाद है एक भाषा को आपको चुनना आवश्यक होगा देख लेते हैं सभी सूचित भाषाओं में से एक भाषा को आपको चुनना होगा और हाँ देख लीजे आप लोगों को इसके अंदर minimum criteria दिया हुआ है यानि कि 30 प्रती विशे होंगे उन 27 विश्यों में से कोई भी एक विशे आपको चुनना होगा और उस विशे में आपको अपना एक्जाम देना होगा तीसरा section जो होगा फुपिटा आपका जर्नल नॉलिज का होगा और जर्नल नॉलिज के अधार पर आपको तीसरा section देना होगा एक्जाम देना होगा और merit में अपना number लाना होगा इसके अधार पर आपका undergraduate course में admission होगा admission के लिए सभी candidates को दूसरे section से कम से कम तीन विशे चुनने होंगे यानि कि जो पहला section है उसके अंदर आपके 30 प्रतिशत number होने चाहिए जो दूसरा section है जिसके अंदर 27 विशे हैं उस 27 विशे में से आपको कम से कम 3 विशे चुनने होंगे जो domain specific होंगे ठीके बिटा विशे B1 और B2 में बटे हुए होंगे जो subject आपके 27 subject होंगे वो B1 और B2 में बटे हुए होंगे इन ही मेंसे आपको कोई भी तीन विशे को select करना है दूसरा हर course के लिए मतलब BA के लिए बीकॉम के लिए B.Sc. के लिए या फिर अदर अंडर ग्रेज़र कोर्स के लिए अलग अलग नियम दिली उनिवर्सिटी रिलीज करेगी जब भी आपका circular रिलीज करेगी दिली उनिवर्सिटी तो उनके नियम और क्वालिफिकेशन्स भी निकालेगी जिसके बारे में आप देख सेकेंगे शिक्षा प्रवा पर तो दोस्तों आशा करती हो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी नॉलेजबल रगी होगी आपके लिए हेल्फुर रही होगी तो दोस्तों मेरे इस वीडियो को अपने दोस्त स्कीम, अपने सेंपर पिपर और सीबीएस्टी के सर्कुलर्स जो आते रहते हैं उन सब की जानकारी के लिए